Hello and welcome to movie dairy मैं हूं सुखेंदु। इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे आज की फिल्मी दुनिया की कुछ इंटरेस्टिंग updates के बारे में। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए एंड तक इस वीडियो को जरूर देखिए। लेकिन आगे बढ़ने से पहले इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने से मुझे मोटिवेशन मिलेगा और भी ज़्यादा अच्छा काम करने की। और अगर आप मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ फॉलो कर दीजिए दिन भर सिनेमा वर्ल्ड से जुड़े रहने के लिए। तो फिर ज़्यादा देर न करते हुए आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बात करेंगे सलमान खान जो है वो फिर से रियूनाइट करने वाले हैं रेमो डिसूजा के साथ। रेमो डिसूजा और सलमान खान ने इससे पहले रेस थ्री बनाया था, अब वो रेस फोर के लिए रियूनाइट कर रहे हैं। और इस फिल्म का जो शूटिंग है इसी साल के आखिर से स्टार्ट कर दिया जाएगा। और ये जो फिल्म है ये इस रेस फ्रेंचाइज का लास्ट फिल्म होने वाला है। सोचिए किसने शुरू किया था और कौन ख़त्म कर रहे हैं। एनीवे रेस थ्री जो है बहुत ही घटिया एक फिल्म था, उम्मीद है रेस फोर उतना घटिया नहीं होगा। एनीवे नेक्स्ट जो अपडेट है वो भी सलमान खान की तरफ से ही है, मतलब सलमान खान रिलेटेड ही है। ये कहा जा रहा है कि सलमान खान का जो yrf spy universe का कैरेक्टर है टाइगर, जिससे ये yrf spy universe शुरू हुआ था, अब टाइगर जो है शायद वॉर टू और पठान टू के अंदर नज़र नहीं आने वाला है, जिसका कारण ये बताया जा रहा है कि आदित्य चोपड़ा जो कि ये yrf spy universe के क्रिएटर भी है, उस उनका ये कहना है कि वो अब आगे चल के yrf spy universe की किसी भी फिल्म के अंदर ऐसा कोई भी कैमियो नहीं क्रिएट नहीं करेंगे जिससे ये आ, लगे कि ये जो है एक गिमिक है, मतलब अगर ज़रूरत ना पड़े तो कोई भी कैमियो नहीं रहने वाला है। साथ ही साथ सलमान खान ने भी ये कहा है कि वो बहुत सारा कैमियो ऑलरेडी कर चुका है, उनका जो एक्सक्लूसिविटी है वो भी कम हो रहा है। साथ ही साथ ये जो कैरेक्टर है टाइगर, इसका भी एक्सक्लूसिविटी कम हो रहा है। इसीलिए आगे चल के yrf spy universe की जो नेक्स्ट फिल्म आ रही है वॉर टू, उसके बाद जब पठान टू आएगी, ये दोनों फिल्म के अंदर शायद हम टाइगर का कैमियो ना देख पाए, मतलब सलमान खान का कैमियो ना देख पाए। अगला अपडेट है प्रभास को, प्रभास के रिलेटेड। डायरेक्टर हनु राघवपुडी जो है वो एक रोमांटिक एक्शन मूवी प्लान कर रहे हैं, जिसका बातचीत चल रहा है प्रभास और मृणाल ठाकुर के साथ। ये जो फिल्म है ये एक रोमांटिक एक्शन मूवी है, वो भी वॉर के बैकड्रॉप पर। इस फिल्म के अंदर हम दुलकर सलमान का एक कैमियो भी देख सकते हैं। अगला अपडेट है मैमूटी की लास्ट रिलीज मूवी ब्रह्मयुगम के बारे में। ब्रह्मयुगम जो है काफ़ी अच्छा एक फिल्म था, क्रिटिकली बहुत ही एक्लेम्ड एक फिल्म था। अब इस फिल्म को जो है सोनी लिव पर लाया, लाया जा रहा है। सोनी लिव पर इस फिल्म को फिफ्टींथ मार्च रिलीज कर दिया जाएगा। अगला अपडेट है अक्षय कुमार से रिलेटेड। अक्षय अक्षय कुमार की एक और मूवी की जानकारी अब सामने आ गई है। फुकरे मूवी का जो डायरेक्टर है मृगदीप सिंह लंबा, उनके साथ अक्षय कुमार जो है कोलैबोरेट करने वाले हैं एक out and out comedy movie के लिए। ये जो इसका जो कास्टिंग है अक्षय कुमार के अलावा बाकी का जो कास्टिंग है ये, ये अभी तक कुछ भी अनवील नहीं किया गया है, लेकिन इस फिल्म का जो शूटिंग है ये 2024 के सेकेंड हाफ से ही स्टार्ट कर दिया जाएगा।
कुछ दिन पहले ही हमारे चैनल पर ये अपडेट आया था कि रणवीर सिंह जो हैं वो आदित्य धर के साथ एक फिल्म करने वाले हैं। और आदित्य धर आपको पता ही होगा, उरी द सर्जिकल स्ट्राइकर का सर्जिकल स्ट्राइक का डायरेक्टर था, उनके साथ ये फिल्म करने वाले हैं रणवीर सिंह। ये एक out and out action film होने जा रही है। और अब जो है न्यूज़ सामने आ रहा है कि इस फिल्म का नाम शायद हो सकता है धुरंधर और ये एक गैंगस्टर ड्रामा फिल्म हो सकता है और इस फिल्म को जो है जुलाई से स्टार्ट कर दिया जाएगा। तो यही था आज का अपडेट। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें और दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर दीजिए। Thank you. जय सिनेमा।